बॉलिवूट के सबसे चर्चित कपल दीपिका और रनवीर ने इटली के लेक कोमों में गुपचुप तरीके से शादी कर ली थी। इसके बाद दोनों ही भारत लोट आए थे और कल ही बैंगलूरू शादी के रिसेप्शन के लिए रवाना हुए। इस दोरां दोनों के कई सारे फोटोस और वीडियो शोशल मीडिया पर वारण हो रहे थे। इसमें से कुछ फोटोस में देखने को मिला गी दीपिका के गड़न पर बना टैटू गायब था। बताया जाता है कि दिपिका इगर्दन पर बने इस टैटू में उनकी एक्स बॉइफेन रनबीर कपूर का नाम आर के लिखा हुआ था इसके लिए भी दिपिका काफे सूर्क्यों में रही थी वे टैटू उनने तब बनवाया था जब रनबीर के साथ रलेशन्शिप में थी यह टैटू बना कर दिपिका रनबीर से अपने प्यार का इसहार किया था इसके बाद से उनका टैटू खबरों में बन गया था एक बार फिल्म मैगजिन को दिए इंटरव्यू में दिपिका ने अपने इस टैटू के बारे में चिकर भी किया था हालंकि रनबीर से रिष्टा तूटने के बाद दिपिका ने इस टैटू को डिजाइन में बदल दिया था अब शाय दिपिका ने इसे पूरी तरह से मिचा दिया है कहा यह भी चारा है कि हो सकता है कि टैटू को सिर्फ मेकप से शादी के लिए चुपाए गया हो ब्रेकप के बाद भी दिपिका और रंबीर एक दूसरी के बहुत अच्छे दोस्त है जहां ब्रेक अप के बाद रंबीर का नम केटरीना के साथ जुड़ा वहीं फिलाल वे आलिया को डेच कर रही है दोसे तब दिपिका और रंबीर के बीच नजदी के बड़ी और दोनों ने 6 साल के रिलेशन को शादी में बदल दिया दिपिका ने अपने परसनल लिष्टे की दूरियों को काम के बीच में नहीं आने दिया